Hello everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. देखिए फ्रेंड्स, केवीएस ने assistant commissioner, principal, vice principal, TGT, PGT और प्राइमरी के साथ साथ बहुत सारे पदों पर जो टेंटेटिव एग्जाम डेट्स जारी किए थे, परीक्षाएँ उसी डेट पर हो रही हैं, इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। तो 7 फरवरी, 8 फरवरी और 9 फरवरी को assistant commissioner, principal, vice principal के लिए जो परीक्षाएँ होने वाली हैं, इसके लिए एडमिट कार्ड 2 दिन पहले जारी होंगे। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर केवीएस सारी प्रक्रिया को बहुत तेज़ी से निपटा रहा है और इसीलिए वो दो प्रकार के एडमिट कार्ड जारी कर रहा है। पहला जो एडमिट कार्ड आ रहा है, जिसको आप लोग प्री एडमिट कार्ड भी कह सकते हैं, तो जो प्री एडमिट कार्ड है उसमें आपको ये बताया जा रहा है कि आपकी जो परीक्षा है वो किस डेट में होनी है और किस शहर में होनी है, ताकि आने जाने की जो व्यवस्था है उसको आप कर पाएँ। और जो आपका मेन एडमिट कार्ड है वो आपकी परीक्षा से 2 दिन पहले जारी किया जा रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर ये है कि अगर आप इस टेंटेटिव एग्जाम डेट को देखें तो टीजीटी पीजीटी के लिए जो बात यहाँ पर हो रही है, तो, तो टीजीटी के लिए जो आपके प्री एडमिट कार्ड हैं, ठीक है, प्री एडमिट कार्ड ये आ जाएँगे 5 या 6 तारीख को, यानी कि 5 या 6 फरवरी को प्री एडमिट कार्ड जारी होंगे। और आपका जो मेन एडमिट कार्ड होगा, जिसमें आपको परीक्षा केंद्र के साथ साथ परीक्षा समय की जानकारी भी रहेगी, तो ये जो टीजीटी के बारे में बात करें तो लगभग 10 तारीख को, यानी कि 10 फरवरी को आपको मेन एडमिट कार्ड मिलेगा। तो प्री एडमिट कार्ड से आपको पता चल जाएगा कि आपकी परीक्षा किस शहर में है और किस डेट को है, और मेन एडमिट कार्ड में आपको बाकी की जानकारी दी जाएगी। अगर हम यहाँ पर बात करें तो पीआरटी की परीक्षा, जिसके होने में लगभग मात्र टू वीक यानी मात्र 2 सप्ताह का समय बचा है, और टीजीटी की परीक्षा में अभी जो है 1 सप्ताह का ही समय बचा है। तो यहाँ पर बहुत सारे अभ्यर्थी कंफ्यूज हैं कि करंट अफेयर की तैयारी वो कैसे करें। देखो फ्रेंड्स, Syllabus के मुताबिक अगर आप करंट अफेयर को देखेंगे तो करंट अफेयर और स्टैटिक जीके से बाकी के जो पोर्शन है उससे बहुत कम प्रश्न पूछे जाएँगे। तो यहाँ पर आपको देखो मैं एक टिप देता हूँ, सबसे पहले वो टॉपिक आप कवर करो जिससे सबसे ज़्यादा प्रश्न आएँगे, यानी कि जो ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक है पहले आप उसको कवर कर लें। रही बात करंट अफेयर की, तो करंट अफेयर लास्ट 3 महीने का जो करंट अफेयर है बस वही आप पढ़ लीजिए, वही आपके लिए पर्याप्त होना चाहिए। और इसके लिए अगर आप चाहें तो लास्ट 3 मंथ यानी कि अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के साथ साथ यहाँ पर मैं जनवरी को भी ऐड कर देता हूँ, तो नवंबर, दिसंबर और जनवरी ये 3 महीने काफ़ी अहम हैं। और अक्टूबर तक का जो करंट है वो मैंने अपने वीडियो में कंप्लीट करवा ही दिया है। तो नवंबर, दिसंबर और जनवरी की पीडीएफ अगर आपको चाहिए, जो कि बिल्कुल टू दी पॉइंट है और आसानी से आप रिवीजन कर पाएंगे अगर आप चाहें तो दो तीन दिनों में आप ये निपटा सकते हैं, क्योंकि टू दी पॉइंट ही आपको चलना है। क्वेश्चन पढ़िए, आंसर पढ़िए, ठीक है। इस प्रकार से आगे बढ़िए, व्याख्या को छोड़ दीजिए क्योंकि जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो बिल्कुल फैक्चुअल ही पूछे जाएंगे। तो अगर ये तीन महीने की जो पीडीएफ है उसको लेना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन जाके चेक कर लीजिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो बताना चाहेंगे आपको कि यूपी में टीजीटी पीजीटी के साथ साथ यूपी टीईटी की परीक्षा कब तक हो सकती है। देखो फ्रेंड, जो सूचनाएं आती हैं एज it is मैं उसे आपके सामने रख देता हूं। पहले जानकारी मिल रही थी कि फरवरी महीने में यूपी टीईटी के लिए जो आवेदन की प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन अब जो जानकारी लेटेस्ट निकल के आ रही है वो ये आ रही है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के बाद उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग ही यूपी टीईटी का आयोजन करवाएगा। तो एक बात ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि अभी जो यूपी गवर्नमेंट है उसका जब बजट पेश हो जाएगा उसके बाद जो बजट होगा उसी में उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2023 पारित करवाया जाएगा। यानी कि जो बजट पारित होगा वो यूपी बजट में ही पारित किया जाएगा। यानी कि अगर कुल मिला के देखा जाए तो ये जो उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग है इसका गठन मार्च अप्रैल तक हो सकता है। तो अगर मार्च अप्रैल में इसका गठन हो जाएगा तब उसके बाद ही यूपी टीईटी और टीजीटी पीजीटी के लिए जो एग्ज़ाम के लिए जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो पाएगी। यानी कि आपके पास अभी कम से कम अप्रैल तक का समय है। यूपी टीईटी कब तक होगी? तो मुझे अब यही प्रतीत हो रहा है कि यूपी टीईटी जून जुलाई में ही आयोजित हो पाएगी। यही लेटेस्ट अपडेट है। आप लोग कहेंगे कि सर आप बार बार कई बार कहते हैं कि फरवरी में स्टार्ट हो रहा है, कभी आप कहते हैं कि जून जुलाई में होगा। तो देखो इसमें मेरी गलती नहीं है, जो न्यूज़ निकल के आती है जैसे जैसे सिचुएशन बदलती है, परिस्थितियाँ बदलती हैं, वही न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो मैं कोई ऑथेंटिक और जिम्मेदार ना तो ऑफिसर हूँ ना तो किसी राजनीतिक पद पर हूँ कि मैं उसकी जिम्मेदारी उठा सकूँ। जो भी न्यूज़ निकल के आती है वही बता देता हूँ, मैं तो बस माध्यम हूँ। आगे बढ़ते हैं और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती न्याय न मिलने से आरक्षित अभ्यर्थियों में आक्रोश, उन्नीस हज़ार सीटों पर आरक्षण का घोटाला। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अगर देखा जाए तो लगभग उन्नीस हज़ार सीटें जो कि रिजर्व कैटेगरी की थी, जिसे कहा जा रहा है कि ये सीटें ओबीसी और एससी एसटी के लिए थी, लेकिन इस पर अगर हम बात करें तो ओबीसी वर्ग को 27 प्रतिशत की जगह मात्र 3.80 फीसदी तथा एससी वर्ग को 21 प्रतिशत की जगह सोलह दशमलव दो फीसदी आरक्षण दिया गया। तो इसको लेकर आपको याद होगा कि दिसंबर 2021 में ही सरकार ने कहा था कि क्षतिपूर्ति की जाएगी, अड़सठ सौ की लिस्ट भी जारी की गई थी, लेकिन उस लिस्ट का अभी तक कुछ अता पता नहीं है। और इसके बाद सत्रह हज़ार प्राइमरी शिक्षक भर्ती की वैकेंसी भी आनी थी, वो भी भर्ती नहीं आई। तो इसी मैटर को लेकर यहाँ पर जो पीड़ित अभ्यर्थी हैं उन्होंने मीटिंग की है और जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से जनता दरबार में मुलाकात कर उन्हें अवगत कराया तथा दोषी अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। तो फिलहाल ये जो संघर्ष है वो अभी जारी है। आगे बढ़ते हैं और इसी महीने जारी हो सकता है पैंतीस हज़ार सात सौ भर्ती का नोटिफिकेशन। तो देखो यहाँ पर बात हो रही है यूपी पुलिस कांस्टेबल वैकेंसी 2023 के बारे में। यूपी पुलिस की ओर से नई कांस्टेबल भर्ती का विज्ञापन इसी महीने यानी कि फरवरी में ही जारी हो सकता है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ ने दिसंबर में कांस्टेबल भर्ती के लिए निर्धारित रिक्तियों की जो संख्या थी 26,210 में करीब 9,000 पदों की और बढ़ोतरी कर दी है। तो पहले 26,210 पद थे, अब बढ़कर हो गए हैं, मतलब इन दोनों को ऐड कर लो, लगभग 10,000 पद और बढ़ गए हैं। तो लगभग कुल मिला के अगर देखा जाए तो कितने पद हो रहे हैं, पैंतीस हज़ार सात सौ पद हैं। इस पर नोटिफिकेशन आपको फरवरी में देखने को मिल सकता है और जो ऑफिशियल वेबसाइट है U P P B P B dot G V dot in, इसी पर आपको जो है सारी जानकारी जो है वो मिल जाएगी। इसीलिए लेटेस्ट जो न्यूज़ रहेगी सबसे पहले इसी वेबसाइट पर अपडेट आएगी। तो नई कांस्टेबल भर्ती दिसंबर 2022 तक शुरू हो सकती थी, लेकिन कुछ कारणों के चलते ये जो नोटिफिकेशन था जारी नहीं हो हो सका और अब लगभग उम्मीद की जा रही है कि फरवरी के महीने में जब विज्ञापन जारी होगा तो लगभग 20 लाख आवेदन आ सकते हैं। और इसमें आवेदन कौन कर पाएगा, तो जो अभ्यर्थी 18 से 22 साल के अभ्यर्थी हैं और बारहवीं पास हैं वो इसमें जो है आवेदन कर पाएंगे। हालांकि अभी आयु सीमा और योग्यता के बारे में सटीक जानकारी आपको तभी मिलेगी जब नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा ओएमआर सीट पर और ऑफलाइन मोड में होगी और ये कंप्यूटर पर नहीं होने वाली परीक्षा। ये परीक्षा ऑब्जेक्टिव रहेगी। परीक्षा में general knowledge, general Hindi, science, numerical, mental abilities, mental aptitude, IQ और रीजनिंग एबिलिटी विषयों से जो प्रश्न आएंगे तो ये ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। लेकिन प्रैक्टिस तो आपको शुरू करनी पड़ेगी और बिना प्रैक्टिस के तो कुछ होने वाला नहीं है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की पूरी न्यूज़ अपडेट। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। देखिए हमारी कोशिश रहती है कि जो भी न्यूज़ रहे वो एज it is मैं आप तक पहुंचा सकूं, ताकि आप लोग जो सिर्फ सही है वहां तक आप पहुंच सकें। और बाकी के जो चैनल हैं तो मैं उनकी बुराई नहीं करूंगा, वो लोग भी अपना प्रयास जारी रखते हैं। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।